किसी भी समाज के उत्थान के लिए उसे समाज का शिक्षित होना आवशक होता है शिक्षा के माध्यम से ही हम अपने विचारों का उड़ान दे सकते हैं भारत देश की नीव उसके गाउं की उसकी विवस्था है और जब तक आप इसके गाउं विवस्था में शिक्षा के स्तर को सशक नहीं कर सकते तब तक गाउंवासियों को मुख्यधारा में लाना असंभव है वहीं कहीं देखने को मिलता है गाउंवासियों में शिक्षा के प्रति जागरुपता का अभाव है ब्लॉक डिलारी के गाउं जेटपुरा में मास्टर मुझफफर हुसेन उस्मानी ने उस्मानी कोचिंग सेंटर खोल रखा है बताते चलें कि मुझफफर हुसेन उस्मानी का कहना है कि जो परिवार गरीवी रेखा की श्रेणी में आते हैं आर्थिक तंगी की वजह से हाई स्कूल और इंटर तक की शिक्षा प्राप्त करने में असमर्थ है ऐसे चातर चात्राओं को हम निशुल्क शिक्षा देते हैं सेंटर पर काफी संख्या में लड़के वा लड़कियां कैमरे की निगरानी में शिक्षा प्राप्त करते हैं, आज भी सेंटर पर सत्तर, छात्र और छात्राएं नीशुल्क शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और उन बच्चों को आज नीशुल्क स्कूल बैग वितरन किये गए मास्टर मुझफपर हुसेन उस्मानी का ये है एक सराहनी कारी है ग्राद कारी हम यह मोचे लेकर आपको बताएंगे कि किस तरहां विर्फ के बिंदेने का कैसे आया क्या है आईये उनसे हम बाचिड करते हैं जाते हैं कि क्या उनका वीचार है इस वारे में मुझफर हुसेंदी, तुडे 24 न्यूज में आपका स्वाज़त है, यहां पर उस्मानी कोचिंग सेंटर जुए आपने खोला है, जिसमें आप मुफ में यहां बच्चों को शिक्षा प्रणान कर रहे हैं, किस तरहां से यह विचार आपके मन में आया? मैं असल में शुरू से ही प्रारम से ही मेरा इस दिशा में अलगी नजरी रहा है कि मैं सिच्चा के छेत्र में कुछ नया करूँ और मैंने काफी दिनों के यहां सेवा भी की है, पुराने जो इंटरकुली रहे हैं, वहां पर मैंने अध्यापन कारिय क्या है, और उसी दिशा क को लेते हुए मैंने आज आगे बढ़ करके मुझे लगे बख यहां दो तीन साल हो गए हैं और मैंने कोचिंग से लाया है, मेरा जो मक्सद है वही है कि जो गरीब बच्चे हैं जो ठाक द्वारा दिल ली आपको कोटा वगरा नहीं जा पाते हैं कोचिंग के लिए, वह यह जहां छेत्र में अपना आराम से और बिना किसी परिशानी के यहां खिरान करें और कामियाबी उनको हासल है, यह आपने अपने स्थर पर एक बहुत काबिले तारीफ काम किया है, क्योंकि आज के दौर में जहां शिक्षा को केवल और केवल व्यापार की दृष्की से देख कर रहे हैं, इसमें जो है, जो भी मेरा स्थाफ है, इसका भी मेरा बहुत बड़ा योगदान है, और इसमें मैं आपको बता दूँ का भी जो हाई स्कूल और इंट्रमीडेट की परिशा में सम्लित होने वाले बच्चे हैं, उनको भी मैंने महराथन क्लास के रूप में, कि आपके पात में आपके सवाल आपके सामने आए, यह डिरेक्ट बच्ची जो है, आपके पास में एडमिशन के लिए आगए, इतनी संख्यां हम देख रहे हैं, काफी अच्छी संख्या आपके तो किस तरह अपने ही प्रास की अपने की है जिस तरह थीन सालों से तो बैने जब इस्टाइडी में शुरू किया था तो पास आज बच्चे ही मेरा पास थे और उने के साथ मैंने काफी महनत किये और उसके बाद जैसे ज़से धीरे धीरे हम आगे शलते गए जैसे अब ही यह जो रहा है इसमें भी है जो अरसे थायर पांचो भर्ती हुई थी उसमें हमारे पांच शे कंडिजेट ने किये थी और जो है जो उनतर हार बाती चल रही है बात्मान में जो कोड में लंबित है माने आपके रिजल्ट आपके कोचिंग सेंटर जो है आपको बेहतर देखने को मिला है बहुत काफी कुछ उसमें बहतर मिला है और उसी का जिल्ट शायव इन बच्चों के रुप मुझा मिल रहा है जो मेरे पास चाप्रो की शंगे इत पर बोहत अच्छे से हैं और यहां का सब्सक्रा लिए बच्छों को पर की दच्छों यहां में बिलता है सर ने यहां पर मतब जैसे कि आप देखे हो यहां पर कैमरी भी लगे हुए है और हमारी लैब दी है और यहां पर डेली अक्टेंडेंस भी लगाते हैं सर तकी बुलब कोई भी बच्चे आते हैं बहुत से होता है कि घर से अपर इस विदा है इन्होंने मुझफर हुसाइं ज और मैं चाहती हूँ कि इसी शेख मतलब इहां पर आई और मैं यहीं से अच्छी सी जोब लू ताकि मेरे इंस्टिट्यूट को भी मतलब संस्था को भी नाम रहू और मैं मैं अपने सारे विल्कुल हम भी उनेट करते हैं कामना करते हैं आपका नाम किताई नितिश चौदरी नितिश चौदरी जी आप यहां अस्मानी कोचिंग सेंटर में जो है शिक्सा गयां करते हैं यहां पर मुफ्त कुछ बच्चों को शिक्सा दी जाती है उसी के तहट जो है यहां बैग भी विप्रेट किये गए हैं और मेरा मानना है अहला कि ज्यादा तर देखा जाता है कि लड़के स्कूल में बैग नहीं लेकर जाते हैं तो क्या आप कभी लेकर गए अपने स्कूल कोलिग में कभी नहीं नहीं लेकर गए मियादा तो आप यहां आतले हैं रिःप्यष्चंवां लब आप उनका आधर कंटे हुए को दाने में गर्भ मेंसुस करने जाए हैं के लिएक कॉस्प गाईश्ञा वहां और में तरीका है उसमें और यहां की स्कोचिंग सेंटर में आपको कोई पर किसाई देता है बहुत पढ़ाई में और यहां के ब्यावार में